सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी वर्कर्स का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। तो आज हम poshan tracker app में डेट ऑफ बर्थ चेंज करने के बारे में आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। जैसा कि कुछ आंगनबाड़ी बहनों का कमेंट आया हुआ था कि poshan tracker app में डेट ऑफ बर्थ को हम कैसे चेंज कर सकते हैं, तो चलिए इसके रिगार्डिंग आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी इस वीडियो में। तो जो भी नई आंगनबाड़ी सेविका हमारे इस वीडियो को देख रही है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर वीडियो पसंद आती है तो सभी बहनों से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को आप लोग ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे सबसे पहले बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज को ओपन करते हैं। तो ओपन करने के बाद यहाँ पे हम किसी एक कैटेगरी में चलेंगे। जैसे कि यहाँ पे जीरो से छः माह वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन कर लेते हैं। इस प्रकार से जैसे ही आप ओपन करेंगे तो बच्चों का जो कैटेगरी है आप यहाँ पे देख पाएंगे कि एक लिस्ट खुल के आ चुकी है, जिसमें कि आप लोगों को देखने को मिल रहा है कि ये जितने भी बच्चे हैं वो वेरीफाइड हैं, लेकिन एक बच्चा जो है यहाँ पे अभी अनवेरीफाइड है। तो सबसे पहले हम वेरीफाइड वाले बच्चे में चल के आपको दिखाते हैं। जैसे कि किसी बच्चे के नाम के आगे जो थ्री डॉट का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे और प्रोफाइल अपडेट वाले ऑप्शन में आ जाएंगे। आप जैसे ही इस पर आएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो बच्चे के आधार कार्ड है वो यहाँ पे नहीं डाला गया है, बल्कि इसके माँ के आधार से यहाँ पे आधार वेरीफाइड किया हुआ है। तो बच्चे का आधार कार्ड नहीं होने पे उसके माता या पिता या अभिभावक के, के आधार से हम लोग आधार वेरीफाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर माता का आधार कार्ड नहीं है तो हम उसके पिता या उसके घर के जो भी अभिभावक हैं उसके आधार कार्ड को डाल के और उसके आधार कार्ड पे जिस प्रकार से जन्मतिथि है उसको डाल के हम हम लोग यहाँ पे बच्चे का आधार वेरीफाई कर लेते हैं। तो अगर आप एक बार आधार वेरीफाई कर लेते हैं तो आप डेट ऑफ बर्थ जिसका भी डाले हैं उसका यहाँ पे आप लोग चेंज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे जो बच्चे का जन्म तिथि है, जैसे कि यहाँ पे आप देख पाएंगे कि अब बच्चे का भी जन्म तिथि को यहाँ पे लॉक कर दिया गया है। पहले जो था आप लोग यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट में जाके बार-बार किसी भी लाभार्थी के डेट ऑफ बर्थ को चेंज कर लेते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। आप एक बार किसी भी बच्चे का या किसी भी लाभार्थी का जन्म तिथि डाल देते हैं तो आप उसको दोबारा चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप मान लीजिए कि जो बच्चा है उसके माता का आधार कार्ड डाल रहे हैं और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल रहे हैं, तो डेट ऑफ बर्थ मैच नहीं कर रहा है, तो आप उस कंडीशन में ये कर सकते हैं कि अगर जिनका आधार वेरीफाई नहीं हुआ है, चलिए हम आपको दिखा देते हैं।
कि जो बच्चे या जो लाभार्थी का आधार वेरीफाइड नहीं है तो उसके थ्री डॉट पे हम लोग क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पे थोड़ा प्रोसेस हो रहा है, के कारण से जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो थोड़ा स्लो हो जाता है। अगर नेट अच्छा रहेगा तो आपका यहाँ पे फास्ट में काम होगा। तो यहाँ पे थोड़ा देर वेट कर लेते हैं। तो अब हम आते हैं यहाँ पे जो बच्चे का आधार वेरीफाइड नहीं हुआ है, जैसे कि यहाँ पे मुन्ना नाम का एक लड़का है, इसके इसके नाम के आगे थ्री डॉट है, इस पर हम क्लिक करेंगे और प्रोफाइल अपडेट वाले पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं कि जो बच्चा है उसका आधार वेरीफाइड नहीं हुआ है, इसके माँ के आधार से भी नहीं किया गया है या फिर इसका भी, इस बच्चे का भी आधार नहीं है, इसलिए इसको आधार वेरीफाइड नहीं किया गया है। आप यहाँ पे चाहें तो उसके माँ के आधार से इसको आधार वेरीफाई कर सकते हैं और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जो है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। लेकिन आप लोग एक बात का ध्यान रखिएगा कि आप जब भी किसी नए लाभार्थी का रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे थोड़ा ध्यान से डालना होगा, क्योंकि अब एक बार आप लोग डेट ऑफ बर्थ को डाल देते हैं तो आप उसको फिर से दोबारा चेंज नहीं कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे अब नए नए अपडेट आते हैं तो आप लोगों को इसके बारे में जानकारी दी जाती है, तो हर अपडेट को आप लोग देखिए ताकि आप लोगों को सभी जानकारी मिलती रहे। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बताइएगा, और पोषण ट्रैकर ऐप से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो उसके बारे में भी आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। और वीडियो में दी गई जानकारी आपको ज़रा सा भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी में, तब तक के लिए आप सभी का इस चैनल से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।